राजा हरिश्चंद्र भारत की पहली मूवी जो की साल 1913 में बनाई गई थी ये मूवी दादा साहिब फालके के द्वारा बनाई गई थी ये मूवी अपने वक्त की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक थी पर आज जब हम इन मूवीज को देखते हैं तो इन मूवीज की कुछ ज़लके ही देखने के बाद हो सकता है आपको एक अजीब सा क्रीपी एहसास होने लगे ये मूवीज आज की हॉरर मूवीज से भी ज़्यादा डरावनी और क्रीपी लगती है पर क्या आप इससे भी ज़्यादा पुरानी और अजीबोगरी मुवीज देखे हैं? यदि नहीं तो आज की हमारी ये वीडियो देखने के बाद हो सकता है कि आपको राजा हरीश चंदर की मुवीज भी कम क्रीपी लगे तो चलिए बढ़ते हैं हमारी वीडियो की और और आगे बढ़ने से पहले प्लीज लाइक और सब्सक्राइब टो और चैनल हमारी पहली वीडियो 1857 की है ये वीडियो अपने वक्त की सबसे ज़्यादा मशहूर फिल्मों में से एक थी इस फिल्म का नाम था दव पिनिंग टॉम इस फिल्म में एक सक्स अपने होटल के हर गेस्ट के रूम में हर वक्त जहां का ताकिक करता है ये फिल्म एक अमेरिकन मोटर्स कॉपी कंपनी के दोरा बनाई गई एक कॉमेड़ी सौट फिल्म थी पर इस फिल्म को आज शायद ही कोई सक्स एक कॉमेडी फिल्म माने आज ये फिल्म सबसे ज़्यादा क्रीपी फिल्मों में से एक मानी जाती है सन 1858 की सबसे ज़्यादा मश्हूर और आज की सबसे ज़्यादा डिस्टरबिंग फरेंच शॉट फिल्म जिसका नाम था The Astronomer's Dream या The Man in the Moon इस फिल्म में हम एक बड़े से क्रीपी और डिस्टरबिंग फेस को देखते है जो बार बार एक एस्टरोनॉमर को परिशान करने की कोसिश करता है आपको ये शॉर्ट फिल्म कैसी लगी हमें कमेंट्स में जरूर बताए हमारी अगले क्रीपी फिल्म 1905 की है जिसका नाम है अहला बार जिसको इंगलिस में अफ़नी शेव भी कहा जाता है पर दो मिनिट की ये शॉर्ट फिल्म आपको फ़नी कम और क्रीपी ज़्यादा लगेगी हमारी ये फ्रेंच फिल्म साल 1908 की है इस फिल्म का नाम था लाग लेने लूई जिसका मतलब होता है दफ फ्राउग उस वक्त जब फिल्में बनना शुरू ही थी तब इनको बनाने के पीछे ज्यादा मकसद नहीं हुआ करता था जिस कारण इन फिल्मों को समझना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था यदि आपको इस फिल्म को देखने के बाद कुछ समझ आए तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताए हमारी ये फिल्म 1908 की एक शॉर्ट हॉरर फ्रेंच फिल्म है ये फिल्म अपने वक्त की सबसे ज़्यादा डरावनी फिल्म मानी जाती है और आज की सबसे ज़्यादा क्रिपी शॉर्ट फिल्म आपको क्या लगता है इस फिल्म के बारे में हमें कमेंट्स में ज़रूर बताए अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब तो आवर चैनल